Hey guys, welcome to Success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों बात करने वाले हैं आज की नई और बिल्कुल फ्रेश रिक्रूटमेंट के बारे में, जो कि वैकेंसी निकल चुकी है एनटीपीसी की तरफ से। भारत की सबसे बड़ी पीएसयू बोले तो भारत की सबसे बड़ी कंपनी, सबसे बड़ी डिपार्टमेंट है वो एनटीपीसी। क्योंकि आपको पता है इंडिया में जो भी जो भी डिपार्टमेंट है, खास करके इंजीनियरिंग जॉब से रिलेटेड, चाहे वो आईटीआई हो, डिप्लोमा हो, डिग्री हो, हर एक किसी का ड्रीम होता है कहीं पीएसयू में जॉब लगे। पीएसयू में तीन टाइप का होता है सर्कल। फर्स्ट ऑफ ऑल जो सबसे बड़ी कंपनी होती है वो होती है महारत्ना, उससे छोटी जो कंपनी होती है उस वो होती है नवरत्ना, और उससे भी छोटी होती है वो होती है मिनी रत्ना। महारत्ना में भी कम लिस्टेड कंपनी है। अब जितने भी गवर्नमेंट जॉब्स की तैयारी कर रहे हो सारे स्टूडेंट मुझे कमेंट करके बताओ कि अभी महारत्ना में टोटल कितने कंपनी लिस्टेड है। मैं देखता हूँ कि कितने स्टूडेंट सच में गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो उसमें से महारत्ना में कुछ कंपनी लिस्टेड है पीएसयू। पीएसयू में सबसे बड़ी कंपनी है वो है एनटीपीसी, उसके बाद है पीजीसीएल। हालांकि ये दोनों में टक्कर चलते रहता है, but NTPC is the largest department. तो यहीं से परमानेंट जॉब्स के लिए वैकेंसी आ चुकी है फिर से, तो जो भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। चलिए डिटेल नोटिफिकेशन वाइज डिस्कस करते हैं कि कौन-कौन से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, eligibility condition, selection process, application process वगैरह आपकी क्या होगी। लेटेस्ट स्टार्ट नाउ. आगे बढ़ते हैं, इससे पहले रिक्वेस्टेड होगी चैनल पे नए तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें और वीडियोस में आगे बढ़ने से पहले आप अपना ब्रांच जरूर कमेंट करके बताएं। चलिए मिलते हैं नोटिफिकेशन में। स्टार्टिंग में ही नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी, देख सकते हैं ये जो रिक्रूटमेंट रिलीज़ की गई है टोटल 110 पोस्ट पर रिक्रूटमेंट निकाली गई है, बिल्कुल न्यू और फ्रेश वैकेंसीज है। Recruitment of experience professional as a deputy manager, ये जो पोस्ट है आपका डिप्टी मैनेजर की पोस्ट है in the area of project erections या फिर कंस्ट्रक्शंस, यानी कि अलग अलग लेवल पे, जिसकी लास्ट डेट है फॉर्म अप्लाई करने के लिए 8 मार्च 2024। आपके पास डेट है 23 फरवरी से ही फॉर्म आ चुकी है आपके सामने। तो चलिए नोटिफिकेशन रीड करते हैं। तो ये है आपका Official Notification जो कि अभी आपने देखा है। एंड ये जो महारत्ना है आपको पता है और सबसे बड़ी डिपार्टमेंट है प्रोजेक्ट कंस्ट्रक्शन की डिपार्टमेंट में। वैकेंसी में बता चुका हूँ एनटीपीसी जो रिक्रूटमेंट रिलीज़ की गई है एज ए एक्सपीरियंस प्रोफेशनल्स के लिए रिक्रूटमेंट है, यानी यहाँ पर जो भी कैंडिडेट एलिजिबल है वो एक्सपीरियंस होना चाहिए तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। एज अ डिप्टी मैनेजर की पोस्ट है एंड डिपार्टमेंट आपका प्रोजेक्ट इरेक्शंस या फिर कंस्ट्रक्शंस में आपकी जॉब लगेगी और ई फोर यानी कि इंजीनियरिंग फोर ग्रेड लेवल का आपका यहाँ पे जॉब्स माना जाएगा। चलिए पोस्ट देखते हैं। सबसे पहला पोस्ट निकल के आता है, नेम ऑफ द पोस्ट है डिप्टी मैनेजर इलेक्ट्रिकल्स में। सबसे पहले आपको ये चीज़ मैं दिखा देता हूँ ताकि आपको समझ आ जाएगी। जो भी कैंडिडेट एलिजिबल है 40 साल के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अलग अलग डिपार्टमेंट देखो, इलेक्ट्रिकल इलेक्शंस में जो रिक्रूटमेंट है टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है 20।
सबसे ज़्यादा डिपार्टमेंट में है मैकेनिकल में, मैकेनिकल भी इरेक्शंस में डिपार्टमेंट है। टोटल 50 पोस्ट पर रिक्रूटमेंट रिलीज़ की गई है। कैटेगरी वाइज पोस्ट एक बार ज़रूर चेक कर लें आप। नेक्स्ट है सी एन आई में वैकेंसी टोटल 10 पोस्ट पर। फिर आपका सिविल कंस्ट्रक्शंस, क्योंकि कंस्ट्रक्शंस का डिपार्टमेंट तो सिविल इंजीनियरिंग के लिए ही वैकेंसी आती है, ये भी कम वैकेंसी नहीं है यार। टोटल 30 पोस्ट पर वैकेंसी रिलीज़ की गई है, वो आपका सिविल डिपार्टमेंट के लिए। मौका मत छोड़ना। सैलरी की डिस्कस करें, सैलरी क्या ही बोलो यार, एनटीपीसी में सैलरी डिस्कस करना ही बहुत ही ज़्यादा, सबसे ज़्यादा सैलरी मिलती है पीएसयू में। सत्तर हज़ार से लेकर दो लाख की सैलरी प्रोवाइड की जाएगी। अगर आप इन हैंड ज्वाइन करते हो ना तो अप्रॉक्सीमेटली आपकी जो salary T A D H R A लगा के होती है करीब एक लाख पैंतीस हज़ार के करीब आपकी स्टार्टिंग सैलरी बन जाती है यहाँ पे। तो सैलरी लगाना टेंशन ही नहीं है। बट ये जो भी कैंडिडेट अप्लाई करोगे एज अ मिनिमम एक्सपीरियंस आपका होना चाहिए भैया, विदाउट एक्सपीरियंस अप्लाई नहीं कर सकता। मैं पहले बता चुका हूँ, एक्सपीरियंस कैंडिडेट के लिए है। मोस्ट डिप्टी मैनेजर की रिक्रूटमेंट है, इलेक्ट्रिकल इरेक्शन बीस पोस्ट आपने देखा, तो बी बीटेक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। जितने भी सारी पोस्टें हैं, इंजीनियरिंग की डिपार्टमेंट है और आपकी ब्रांच जिसमें अप्लाई करना चाहते हैं, जैसे इलेक्ट्रिकल में तो इलेक्ट्रिकल या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग से पास आउट होना चाहिए। मैकेनिकल में मैकेनिकल और प्रोडक्शंस दोनों अप्लाई कर सकता है। और सी एन आई में आपका इंस्ट्रूमेंटेशन, इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंटेशन के कैंडिडेट एलिजिबल होते हैं। ऑलमोस्ट सिक्सटी परसेंट मार्क्स होना चाहिए। सिविल कंस्ट्रक्शंस में सिविल इंजीनियरिंग या फिर कंस्ट्रक्शंस इंजीनियरिंग से पास आउट होना चाहिए। मिनिमम एक्सपीरियंस यहाँ पर रखी गई अलग अलग फील्ड में, तो आप इंटरेस्टेड हैं, लगभग लगभग दस साल की एक्सपीरियंस, तो सोच सकते हो बहुत बड़ा एक्सपीरियंस है। बट क्या ही कर सकते हो यार, डिपार्टमेंट बहुत बड़ी है और यहाँ से वैकेंसीज निकाली गई है, तो अप्लाई करना बनता है और मुझे अपडेट देना भी बनता है, क्योंकि काफ़ी सारे कैंडिडेट एलिजिबल होते हैं अप्लाई करने के लिए। चालीस साल के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं और एज रिलैक्सेशन आपको मिलेगी गवर्नमेंट गाइडलाइंस को फॉलो करते हो। ऑल इंडिया की किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो आप बिल्कुल यहाँ पर एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। ओके, अब आपको पता चल गया कि मैं एलिजिबल हूँ अप्लाई करने के लिए। अन्यथा अगर आप एलिजिबल नहीं है तो वीडियोस को लाइक करके और जो एलिजिबल है अपने दोस्तों, भाई या फिर रिलेशन में सेव अपना ये वीडियोस को शेयर ज़रूर कर दें। चलिए how to apply की मैं बात करूं तो फॉर्म आपकी इसकी ऑनलाइन फिलअप करनी है। दिए गए लिंक पे क्लिक करके आपको डायरेक्टली आप ऑनलाइन फिलअप कर सकते हैं। एप्लीकेशन चार्ज लगने वाला है तीन सौ रुपये जनरल O B C W S वालों के लिए, otherwise S T S C P W D और फीमेल कैंडिडेट का कोई भी चार्ज नहीं लगेगा। पेमेंट आप ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन किसी भी वे के ज़रिए आप कर सकते हैं और जब आप पेमेंट करोगे तो उसकी रिसिप्ट वगैरह सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी एप्लीकेशन नंबर के साथ। ऑनलाइन एप्लीकेशन तेईस फरवरी से शुरू है, आठ मार्च 2024 तक लास्ट डेट है अप्लाई करने के लिए। अभी बहुत टाइम है, आप आराम से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। ओके गाइस, तो जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हैं ज़रूर अप्लाई करें, क्योंकि इस तरह की रिक्रूटमेंट एनटीपीसी में आती रहती है और ये एक बहुत बड़ी जॉब्स है आप सबके लिए। होपफुली वीडियो यूजफुल लगी हो, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। कुछ डाउट है तो कमेंट करके भी बताइएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।